Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं पालक और टमाटर के बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी परांठे। जी हाँ, इस तरह से आपने पहले कभी नहीं बनाए होंगे, ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं। आप इसे एक बार घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसे हम अपने घर पर आसानी से किस तरह से बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मैंने ली है पालक, डेढ़ कप के करीब कटी हुई पालक है, जिसे मैंने अच्छी तरह से धोकर साफ़ करके कट कर लिया है। तो ये तो मैंने इसे फाइन चॉप किया है। आप अगर परांठे के लिए इसका पेस्ट भी बनाना चाहते हैं तो आप वो भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो ये दोनों तरफ तरह से बहुत ही टेस्टी परांठे बनकर तैयार होते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम लेंगे आटा। डेढ़ कप के करीब मैंने ये आटा लिया है, इसे अच्छी तरह से छान लिया है। छान कर ही आटे का इस्तेमाल कीजिए। अब मैं डाल दूंगी इसमें दो टमाटर ग्रेट किए हुए। तो डाल देते हैं। टमाटर से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है पालक के परांठे में। और ये मैंने तीन हरी मिर्च ली है जिसे कट कर लिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। तो ये एक चम्मच के करीब मैंने लिया है ग्रेट किया हुआ अदरक। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है अदरक से परांठे में। तो अब मैं डाल दूँगी इसमें कटी हुई पालक। तो पालक मैंने ऐड कर दी है इसमें। अब हम डालेंगे इसमें कुछ मसाले। तो मसाले भी देख लेते हैं इसमें कौन-कौन से जाएंगे। सबसे पहले मैं ले रही हूँ साबुत जीरा, आधा चम्मच के करीब मैं ले रही हूँ साबुत जीरा, डाल देते हैं इसमें। टेस्ट के अकॉर्डिंग लिया है नमक, आधा चम्मच से थोड़ा सा कम मैं ले रही हूँ लाल मिर्च का पाउडर। आप काली मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें। और आधा चम्मच ही मैं ले रही हूँ इसमें गरम मसाला। तो गरम मसाला मैंने इसमें ऐड कर दिया, समझ लीजिए सभी मसाले इसमें आ गए हैं। तो अब और मसाले हमें इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। मिक्स कर देंगे इसे अच्छी तरह से। तो मैं हाथों से ही मिक्स कर देती हूँ इसे, तभी अच्छी तरह से ये मिक्स होंगे। और पानी की मात्रा हमें कितनी चाहिए वो हम बाद में देखेंगे, क्योंकि इसमें पालक में भी काफ़ी पानी होता है और जो हमने टमाटर लिए हैं वो भी ग्रेट करके लिए हैं। तो अच्छी तरह से सब, सभी चीज़ों को आटे में मिक्स करेंगे। और अब मैं थोड़ा सा इसमें मैं डाल देती हूँ ऑयल, दो चम्मच के करीब ऑयल इसमें मैं ऐड करूँगी, तभी हमारे जो पराठे हैं खस्ता और क्रिस्पी बनकर तैयार होंगे। मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। और अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका सेमी डो तैयार करेंगे, ना ज़्यादा सॉफ्ट और ना ज़्यादा टाइट।
ये देखिए, आटा हमने लगा लिया है। बहुत ही अच्छी तरह से हमने आटा को लगाया है। अब मैं इसे रेस्ट करने के लिए कम से कम 15 से 20 मिनट रख दूँगी और फिर इसे थोड़ा सा ऑयल लगाते हुए मसल मसल कर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, आटा मैंने बिल्कुल अच्छी तरह से तैयार कर लिया है। बहुत ही बढ़िया हमारा आटा लग चुका है। इसी तरह का आटा हमें चाहिए और अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं इसके परांठे। तो मैंने एक पेड़ा तैयार कर लिया है और सूखा आटा भी उसके ऊपर लगा लिया है और इसे बेल लेंगे अच्छी तरह से। जिस तरह से हम रोटी को बेलते हैं बिल्कुल वैसा ही इसे हम बेलेंगे। और फ्रेंड्स, शेप्स आप कोई भी रख सकते हैं, इसकी ट्रायंगल रख सकते हैं, चकोर रख सकते हैं, गोल रख सकते हैं। मैं तीनों टाइप के आपको परांठे बनाना दिखा रही हूँ। तो ये देखिए, हमने रोटी को गोल बेल लिया है। अब हम इसके ऊपर लगाएंगे थोड़ा सा ऑयल, अच्छी तरह से फैला देंगे चारों तरफ। और अब मैं इसको शेप दूंगी ट्रायंगल की, यानी कि त्रिकोण, और इसे फोल्ड कर देंगे। थोड़ा सा ऑयल और लगा देती हूँ इसके ऊपर मैं, और इसे भी फोल्ड कर देंगे। तो हमारी ट्रायंगल शेप आ गई है, ये देखिए। और इसको सूखा आटा फिर लगाकर बेलना स्टार्ट करते हैं। तवा मैंने गैस के ऊपर रख दिया है गरम करने के लिए और बेल लेते हैं। शेप इसकी इसी तरह से रहनी चाहिए, इसी तरह से हमें हल्के हाथ से इसको बेलते रहना है। बहुत ही टेस्टी फ्रेंड्स हमारे ये परांठे बनकर तैयार होते हैं। आप इसे दही के साथ खाएं, अचार के साथ खाएं, सॉस के साथ खाएं या किसी चटनी के साथ खाएं, मक्खन के साथ खाएं, देसी घी के साथ खाएं, ये सभी के साथ बहुत टेस्टी लगता है। और पालक में तो वैसे भी आयरन काफ़ी मात्रा में होती है, तो बच्चों के लिए तो ये बेस्ट है। तो तवा हमारा गर्म हो चुका है, डाल देते हैं परांठे को इसके ऊपर और अच्छी तरह से इसे सिकने देते हैं जब तक मैं दूसरा भी तैयार कर लूँगी। फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है? आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। ये देखिए, एक तरफ से भी अच्छी तरह से हमारा जो परांठा है वो सिक चुका है। लगाएंगे इसके ऊपर ऑयल, घी लगाइए, बटर लगाइए, जो मर्ज़ी लगाइए, ये आपके ऊपर है। मैं ऑयल से ही इसे बना रही हूँ। तो बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आनी स्टार्ट हो चुकी है परांठे में से। तो इस साइड भी मैं लगाऊंगी ऑयल। और देखिए कितनी अच्छी लेयर्स बन चुकी हैं परांठे में, देख रहे हैं ना आप। तो ये खाने में भी बहुत टेस्टी बनता है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तो इसी तरह से दोनों तरफ से इसे सेकेंगे।
तो पराठा हमारा बिल्कुल बनकर तैयार हो चुका है, आप देख ही रहे हैं। तो निकाल लेते हैं इसे प्लेट पर और इसी तरह से मैं बाकी के भी पराठे बनाकर तैयार करूँगी। ये पराठा भी हमारा अच्छी तरह से सिक चुका है, ये देखिए दूसरी साइड से। तो ये तो हमने ट्रायंगल शेप में बनाए थे, अब हम गोल और स्क्वायर भी बनाएंगे। तो ये पराठा भी हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। रख देते हैं इसे भी प्लेट पर। बहुत ही बढ़िया बना है, देख ही रहे हैं आप। तो ये देखिए मैंने गोल पराठा भी इसके ऊपर डाल दिया है बनाकर, ये भी तैयार है। तो अब मैं स्क्वायर का भी आपको दिखाती हूँ कि स्क्वायर को हम किस तरह से बनाएंगे। तो ये पहले रोटी की तरह इसे बेल लेंगे और इसके ऊपर लगाएंगे ऑयल, अच्छी तरह से फैला देंगे इसे चारों तरफ। इस तरह से अंदर से ये पराठा बहुत सॉफ्ट बनता है। अगर हम ऑयल लगाते हैं तो इस तरह से दोनों तरफ से इसे फोल्ड कर देंगे। इसके ऊपर भी हल्का सा ऑयल लगा देते हैं और एक तरफ से इस तरह से फोल्ड करेंगे और दूसरी साइड से इस तरह से। तो ये तो बन गया हमारा स्क्वायर पेड़ा, ये देख रहे हैं आप। और इसी तरह से हल्के हाथ से इसे हमें इसी शेप में बेलना है, तो वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए पहले इस तरह से बेलेंगे, फिर इसको टर्न करेंगे, थोड़ा सा चेंज करेंगे, दूसरी साइड भी इसी तरह से बेल लेंगे। तो बन गया हमारा चकोर पराठा। बस इसकी शेप नहीं हम बिगड़ने देंगे। तो ये चकोर पराठा हमारा बनकर तैयार हो चुका है। तो इसे भी सेक लेते हैं, बना लेते हैं इसका भी बढ़िया सा पराठा। तो तीनों शेप में हमारे परांठे बनकर तैयार हो गए हैं। तो कर देते हैं इसकी प्लेटिंग।
तो ये लीजिए फ्रेंड्स, तीनों तरह के परांठे हमारे बिल्कुल तैयार हैं और बहुत ही बढ़िया परांठे बने हैं। खुशबू भी बहुत आ रही है परांठों की। तो इसे आप दही के साथ आराम से एंजॉय कर सकते हैं। तो तिकोना, चकोर, गोल, किसी भी शेप में आप परांठे बनाकर तैयार कीजिए और इन्जॉय कीजिए। तो फ्रेंड्स, इसी तरह मैं आपके लिए बढ़िया से बढ़िया वीडियोस बनाकर लेके आती रहूँगी और आप इसे लाइक करना मत भूलिएगा। फिर मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।